है दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एस दी ओनली रोडल एलेंड पर आज हम आए आपके पास एक नई अपडेट के साथ आप देखिए यह अर्थ वर्म्स जिनको हिंदी में केंचो भी कहा जाता है बारिशों में यह बहुत ही अच्छा प्रोटीन का स आपके मुर्गियों के लिए अगर आप ओपन रेंज फार्मिंग करते हैं तो आप अगर आपके पास एक खुली जगा है जहां पर मिट्टी है तो इस समय पर केच्वे बहुत पैदा होते हैं और इनके लिए हाई प्रोटीन है तो हमने इस चीज को नोटीस किया और देखा कि बहुत से केच्वे यहां पे आ रहे हैं आप देखिए यह इस तरीके से आप देखेंगे तो मिट्टी में चुपे होते हैं और बहुत ही हाई प्रोटीन है मुर्गियों के लिए तो जो भी किसान भाई हैं जो अपनी ओपन इन फार्मिंग को करते हैं वो इन चीज़ों क को देखें कि यह अर्थ वाम्स इनको आप यूज करें अपने मुर्गी के फीट के लिए मुर्गी की फीट कोस्तों कम होगी होगी साथ के साथ उनको एक अच्छा प्रोटीन एक अच्छा नियूट्रीशन भी उनको मिलेगा और काफी मात्रा में बारिश के टाइम पे यह जमीन के अंदर और उस जमीन से आप इनको खोटके निकाल सकते हैं और साथ के साथ आप देखेंगे तो इस समय पे अगर खुली जगा पे आप कर रहे हैं अपनी पौल्टरी फार्मिंग को तो आप देखेंगे घास भी काफी है उस घास का भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं हर जब अंदर इनको डाला मुर्गियों में देखिए किस तरीके से बच्चे उस पर तूट पड़े बहुत ही अच्छा प्रोटीन का सोर्स जिसको यह खाएंगे और इनकी ग्रोथ में फाइदा होगा और साथ ही साथ फीट कोस का तो ही अफ़कॉर्स और इनको एक प्रोटीन भ घूम घूम कर उसको खा रहे हैं और चीन के आपस में भाग रहे हैं यह एक हमने जस्त एक टेस्ट के लिए उनको निकाला था उसके बाद यह खुद ही अपना जमीन से खोद के केंच्चुओ को कीड़ों को जो की बारिशों में स्पेशली पैदा होते हैं उसको खाते हैं अब देखिए यहां पर कैसे इन में आपस में छीना जप्ती मची हुए दोस्तों तो जो किसान भाई अभी नई फार्मिंग को स्टार्ट किया है यह जो पहले से भी कर रहे हैं उनको पता होगा पर जिन भाईयों को नहीं पता है हमारी यह वीडियो स्पेशली उनी के है और आपको यह मीनिंग फुल लगी है तो आप हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बताए कि आपको यह हमारा वीडियो कैसा लगा है ताकि आने वाले स्टार्म पे और भी बहुत सारी चीज़े हम अपने चैनल के थरू आप भाईयों तक पहु आगे ने वीडियो के लिए भी आप हमारे साथ बने रहिएगा जब तक के लिए टेक क्याएब